नमस्ते दोस्तों, आप सभी को मेरे चैनल पर स्वागत करते हैं। दोस्तों, आज के टॉपिक में हम बात करने वाले हैं Microsoft Excel में Index Match Formula के बारे में। Index match formula Microsoft Excel के बहुत ही पावरफुल फार्मूला है, जिसको यूज़ करके आप इजीली किसी भी टेबल से किसी भी डेटा को फाइंड या फिर फिल्टर कर सकते हो। दोस्तों, इस वीडियो में मैं पूरा Index Match Formula का प्रोसेस आपको दिखाऊंगा। वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। तो चलिए प्रोसेस को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, आप यहाँ पे देख सकते हो मैंने एक टेबल को डिज़ाइन किया है, जहाँ पे मैंने कुछ एम्प्लॉयज़ के नाम सेल्स 2019, सेल्स 2020 एंड 21 का डेटा मैंने यहाँ पे लिया है। यहाँ पे मैंने देखिए कुछ क्राइटेरिया लिया है। सबसे पहले मैंने लिया है सेल्स, सेल्स कॉलम को, और यहाँ पे मैं लिखूंगा सारे एम्प्लॉयज़ के नाम को यहाँ पे ऐड करूँगा डेटा वैलिडेशन को यूज़ करके। और यहाँ से जब भी आप किसी भी एम्प्लॉय के नाम को सिलेक्ट करोगे, उसके साथ ही सेल्स 2019, 20 एंड 21 का पूरा डिटेल्स आपको यहाँ पे दिखाएगा। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे एम्प्लॉय के नाम को ऐड करूँगा। इसके लिए सेल में जाके आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको जाना होगा डेटा टैब में। डेटा टैब में जाने के बाद आपको क्लिक करना है डेटा वैलिडेशन में। यहाँ से डेटा वैलिडेशन में क्लिक करने के साथ ही एक विंडो यहाँ पे ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको जाना है अलाउ बॉक्स में। अलाउ बॉक्स में जाने के बाद यहाँ पे देखिए एरो साइन है, यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ से चूज़ करना है आपको लिस्ट को। फिर आपको जाना है सोर्स बॉक्स में। जाने के बाद आपको यहाँ पे सारे एम्प्लॉयज़ के नाम को सिलेक्ट कर देना है। सिलेक्ट करने के बाद जस्ट एक बार ओके में आके क्लिक करेंगे। क्लिक करने के साथ ही आप यहाँ पे देख सकते हो एक ड्रॉप डाउन लिस्ट क्रिएट हो चुका है। यहाँ से आप किसी भी एम्प्लॉय के नाम को सिलेक्ट कर सकते हो। जस्ट यहाँ से किसी भी एम्प्लॉय के नाम पे क्लिक करेंगे, करने के साथ ही वो नाम देखिए यहाँ पे सिलेक्ट हो चुका है। अब दोस्तों मैं आपको यहाँ पे दिखाऊंगा, जब भी आप यहाँ पे किसी भी एम्प्लॉय के नाम को सिलेक्ट करेंगे, करने के साथ ही उसका सेल्स का जो टोटल रिपोर्ट है 19, 20 एंड 21 का सारा डेटा आपको यहाँ पे वन बाय वन दिखाएगा। इसके लिए आपको यहाँ पे Index Match Formula को यूज़ करना है। तो फॉर्मूला में आपको लिखना है इक्वल इंडेक्स। लिखने के बाद जस्ट फर्स्ट ब्रैकेट को ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद यहाँ पे देखिए सबसे पहले आपको देना होगा एरे। एरे में आपको यहाँ पे पूरा टेबल को सिलेक्ट कर देना है। जस्ट यहाँ से पूरा टेबल को हम यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे और इस टेबल रेंज को यहाँ पे हम लॉक करेंगे। इसके लिए F4 की को प्रेस करेंगे। प्रेस करने के साथ ही आप यहाँ पे देख सकते हो वो सेल रेंज जो है वो यहाँ पे लॉक हो चुका है। फिर हम देंगे यहाँ पे कॉमा। कॉमा देने के बाद हम यहाँ पे यूज़ करेंगे मैच फंक्शन को। जस्ट यहाँ पे लिखेंगे मैच। लिखने के बाद फर्स्ट ब्रैकेट को ओपन करेंगे और यहाँ पे देखिए लुकअप वैल्यू। लुकअप वैल्यू में आपको यहाँ पे सिलेक्शन करना है एम्प्लॉय नेम को। जो नेम मैंने यहाँ पे डेटा वैलिडेशन से बनाया है इसको आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। इस सेल को भी आपको यहाँ पे लॉक करना है। इसके लिए आपको प्रेस करना होगा F4 की।
ये हो गया लॉक। फिर आपको देना है कॉमा। कॉमा देने के बाद आपको यहाँ पे देना है लुकअप एरे। लुकअप एरे में आपको यहाँ पे टोटल एम्प्लॉय नेम के पूरा कॉलम को आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर देना है। फिर इस सेल रेंज को भी आपको यहाँ पे लॉक करना है। इसके लिए आपको प्रेस करना होगा एफ फोर की। फिर आपको यहाँ पे देना होगा कॉमा। कॉमा देने के बाद आपको यहाँ पे एग्जैक्ट मैच के लिए लिखना होगा ज़ीरो। ज़ीरो लिखने के बाद ब्रैकेट को क्लोज करेंगे, फिर देंगे कॉमा। कॉमा देने के बाद फिर से हम यहाँ पे मैच फंक्शन को यूज़ करेंगे। इसके लिए यहाँ पे लिखेंगे मैच, फिर फर्स्ट ब्रैकेट को ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद फिर से आपको यहाँ पे देखिए लुकअप वैल्यू देना है। अब आपका जो लुकअप वैल्यू होगा वो होगा सेल्स 2019। तो आपको यहाँ पे इस सेल को सिलेक्ट कर लेना है। फिर आपको देना होगा कॉमा। कॉमा देने के बाद आपको यहाँ पे लुकअप एरे में टेबल में से सारे कॉलम नेम को सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे इस सेल रेंज को लॉक कर लेना है एफ फोर की को प्रेस करके। फिर आपको देना होगा कॉमा। कॉमा देने के बाद आपको यहाँ पे एग्जैक्ट मैच के लिए यहाँ पे लिखना है ज़ीरो। ज़ीरो लिखने के बाद आपको यहाँ पे दो ब्रैकेट क्लोज कर देना है। क्लोज करने के बाद जस्ट एक बार एंटर करेंगे। एंटर करने के साथ ही आप यहाँ पे देख सकते हो उस एम्प्लॉय का 2019 का जो सेल्स है वो यहाँ पे निकल के आ चुका है। बाकी हमें फॉर्मूला को अप्लाई करने के लिए जस्ट यहाँ से आपको ड्रैग करके ऑटो फिल कर देना है। करने के साथ ही यहाँ पे देखिए बाकियों का डेटा भी यहाँ पे कैलकुलेट होके निकल के आ चुका है। एक बार आपको टेबल में लेके चलते हैं। यहाँ पे देखिए उस एम्प्लॉय का यह है सेल्स 2019, यह है सेल्स 2020 और यह है सेल्स 2021 का। ये पूरा डेटा यहाँ पे देखिए फिल्टर होके निकल के आ चुका है। अब आप यहाँ पे जब भी किसी भी एम्प्लॉय के नाम को सिलेक्ट करोगे तो उसका पूरा डेटा आपको यहाँ पे दिखाएगा। आप यहाँ पे किसी भी एम्प्लॉय के नाम को सिलेक्ट करके उसके डेटा को फिल्टर कर सकते हो। ये देखिए, अब मैं इनको सिलेक्ट करूँगा। सिलेक्ट करने के बाद मैं चला जाऊँगा होम टैब में। होम टैब में जाने के बाद यहाँ पे मैं क्लिक करूँगा बॉर्डर बटन में और यहाँ से ऑल बॉर्डर में क्लिक करके बॉर्डर को अप्लाई करूँगा और इसके अलाइनमेंट को मैं यहाँ पे सेंटर कर दूंगा। आप यहाँ पे किसी भी एम्प्लॉय के नाम को सिलेक्ट करके उसके डेटा को ईजिली फिल्टर करके देख सकते हो किसी भी एम्प्लॉय के। तो दोस्तों ये था सिंपल प्रोसेस जिसको यूज़ करके आप इजीली Microsoft Excel में Index Match Formula को यूज़ कर सकते हो। वीडियो अगर पसंद आया तो लाइक कर दीजिएगा। Thank you for watching the video. Please keep your support.